Hello everyone, welcome back to my channel. आज बात करने वाला हूं मैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि एक प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर को बिलोंग करता है। निवेशकों का Wealth इसने पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय करके रख दिया है दोस्तों। तो मैं बात कर रहा हूं ऐसे बैंक के बारे में जिसने निवेशकों को बहुत ज़्यादा परेशान किया बीते एक से दो साल के अंदर। स्टॉक है YES BANK का। आप लोग सोच रहे हैं इसको भी ख़रीदा जाए, बेचा जाए, जिसके पास है या होल्ड करें। तो दोस्तों मेरी तरफ से इस स्टॉक को पूरी तरीके से आप अवॉइड कीजिए, लॉस ही होगा नहीं तो। तो दोस्तों बात कर रहा हूँ YES BANK के स्टॉक के बारे में जिसने अपने निवेशकों की Wealth को पूरी तरीके से हजम करके रख दिया। दोस्तों बीएसई एनएसई दोनों में ही लिस्टेड है। पुरानी बैंक है, प्राइवेट सेक्टर की अच्छी बैंक मानी जानी थी, मानी जानी बैंक थी। एक बुरा हाल हो चुका है इसका, देख सकते हैं आप करीब करीब साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा डाउन देखा गया बीते फ्राइडे के दिन। दोस्तों पंद्रह रुपये दस पैसे पे क्लोजिंग होती है। प्रीवियस क्लोज पंद्रह रुपये पचासी पैसे, ओपन पंद्रह रुपये नब्बे पैसे पे। दिन का जो हाई था पंद्रह रुपये नब्बे पैसे का जहाँ पे ओपन हुआ था, वहीं दिन का लो पंद्रह रुपये दस पैसे का स्टॉक ने दोस्तों लगाया, जहाँ पे इसकी क्लोजिंग हुई। लोअर सर्किट लगाया स्टॉक ने लगभग पाँच परसेंट का। आइए इसकी रिटर्न की प्रोफाइल देखते हैं, बीते एक दिनों में किस प्रकार से रिटर्न इसने कमा के दिया या गंवा के दिया है। तो फ्राइडे को इसमें जो गिरावट देखी गई लगभग पाँच परसेंट की बीएसई के ऊपर। एक वीक में स्टॉक जो दिखा रहा है छः दशमलव पाँच आठ परसेंट तेज़ देखा जा रहा है। एक महीने में YES BANK ने अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा निगेटिव का रिटर्न दिया है। दो हज़ार बीस में स्टॉक sixty seven point nine zero percent down हो चुका है। एक साल में स्टॉक अस्सी परसेंट से ज़्यादा गिरावट दिखा रहा है। वहीं तीन साल में स्टॉक ने ninety five point seven six percent का डाउनफॉल दिखाया और दस साल के अंदर स्टॉक ने अपने निवेशकों को जो रिटर्न दिखाया है वो छिहत्तर परसेंट का डाउनफॉल है। मतलब यदि आपने दस साल पहले इसमें एक लाख रुपए लगाया होता तो आज साढ़े तेईस हज़ार रुपये ही मात्र बचते। तो इस टाइप की ये कंपनी है। बड़ा बुरा हाल रहा है YES BANK का दोस्तों। और मैं अभी आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि YES BANK से अभी तो बिल्कुल दूर ही रहना चाहिए आपको। बुरा हाल हो चुका है इस बैंक का। प्रीवियस क्लोज आप देख सकते हैं पंद्रह रुपये दस पैसे। वॉल्यूम बहुत ज़्यादा ट्रेड होते हैं, लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं, हमें समझ में नहीं आता। उन्नीस करोड़ छः लाख पचास हज़ार तीन सौ आठ शेयर का वॉल्यूम ट्रेड हुआ। फेस वैल्यू स्टॉक की दो रुपये की। बावन वीक लो इसने पाँच रुपये पैंसठ पैसे का बनाया जिस दिन ये एट्टी फाइव से नाइन्टी परसेंट गिरा था। वहीं बावन वीक हाई आप देख सकते हैं दो सौ छियासी रुपये का, चार सौ चार रुपये के ऊपर इसका प्राइस चल रहा था दोस्तों, और पाँच रुपये तक नीचे जा चुका है। इतना बुरा हाल हो चुका है दोस्तों बैंक का। एक सुपर लार्ज कैप कंपनी हुआ करती थी, कहाँ इसका मार्केट कैपिटल था आप देख रहे हैं, अब कहाँ आ चुका है। अस्सी परसेंट से ज़्यादा गिरावट है। बैंक इंडस्ट्री को बिलोंग करने वाला सैंतीस हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ का मार्केट कैपिटल अभी भी एक लार्ज कैप है, क्योंकि इसमें आईपीओ के द्वारा आप पता है आपको बड़ा पैसा भी आया है। लेकिन मैं अभी अपने बारे में इतना बताना चाहता हूँ, इस बैंक से आपको दूर रहना चाहिए। यदि आपको ख़रीदना भी है तो जब इसमें स्टेबिलिटी आए तो ख़रीदिएगा, बाकी बैंक का कुछ भी हो सकता है, कहा नहीं जा सकता। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं एक बार।
तो इसमें जो एफआईआई की होल्डिंग है तेरह दशमलव सात दो परसेंट, अभी एफआईआई ने बारह परसेंट की स्टेक बढ़ाई है इस क्वार्टर में। म्यूचुअल फंड एक दशमलव सात जीरो परसेंट, इंश्योरेंस कंपनियाँ छः दशमलव पाँच चार परसेंट, नॉन इंस्टीट्यूशनल बत्तीस परसेंट के आसपास, सभी लगभग इसमें स्टेक बढ़ा रहे हैं। वहीं अदर डीआईआई के पास लगभग छियालीस परसेंट की स्टॉक के अंदर होल्डिंग देखी जा रही है दोस्तों। मेजोरिटी जो शेयर होल्डर हैं वो अदर डीआईआई हैं दोस्तों। प्लस मोटर होल्डिंग नन दिखा रहा है, मतलब गिरवी रखे शेयर नहीं है इसमें अभी भी। वहीं म्यूचुअल फंड की चौबीस स्कीमों ने एक दशमलव सात परसेंट की होल्डिंग, एफआईआई की दो सौ चौदह स्कीमों ने पैसा लगा रखा। Highest public share holder State Bank of India ने अभी इसका एक्विजिशन किया था हाल में, तीस परसेंट की स्टेक है उनके पास। और हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं सोलह साढ़े सोलह परसेंट का स्टेक YES BANK के स्टॉक के अंदर रखते हैं। अभी पूरी तरीके से स्टॉक को अवॉइड कीजिए आप लोग। यदि आपको लेना भी है तो इसमें सिचुएशन अगर ठीक हो तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं दोस्तों।